BAAPJI.
दोस्तों ये वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो केवल आपके मनोरंजन के लिए बनाया गया है, कृपया इसे सीरियसली मत लीजिएगा। मूवी के पहले सीन में देख सकते हैं कि अचानक से इन लोगों को क्या हो गया यार कि अपने आप ही गिरने लगे। हाँ, अगर सारे आदमी किसी के डर के मारे गिर रहे हो तो बात अलग है, लेकिन इस आदमी के चेहरे को देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि किसी के डर के मारे ये गिर रहा है। और इस आदमी को देखकर तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि ये अचानक से गिर रहा है, जैसे लग रहा है कि आराम से बैठ रहा है। और इस आदमी के हाथ में आपको एक तलवार दिखाई दे रही होगी, लेकिन आपको ये कहाँ से देख के लग रहा है कि ये असली तलवार है? तलवार की धार तो कहीं भी नहीं दिख रही। नहीं यार, अब आप ही बताओ, आपको कहीं दिख रही है?
नहीं। हाई कोर्ट से नोटिस आइल बा।
ये डाकिया बोलता है कि आपका कोर्ट से नोटिस आया है, लेकिन इस डाकिया को कैसे पता कि इसमें कोर्ट का नोटिस है, जबकि ये नोटिस तो लिफाफे में बंद है। अगर इस लिफाफे पर कोर्ट का नाम भी लिखा हो तब भी हम ये नहीं कह सकते कि इसके अंदर नोटिस ही है, क्योंकि इसके अंदर तो कोई भी कागजात हो सकते हैं।
ये बहन सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
इस सीन में इनके चेहरे और बालों के मेकअप का काम चल रहा है और आप इनके कान के पास बाल देख सकते हैं, ज्यादा बड़े बाल नहीं है और ज्यादा नीचे तक भी नहीं है। लेकिन जैसे ही इनका मेकअप का काम खत्म होता है, अचानक से कान के पास साइड में इनका बाल बड़ा कैसे हो गया यार, जबकि पहले तो छोटे छोटे थे। और इनके मूछों को भी आप देख सकते हैं कि इतने लंबे मूछ नहीं है कि ये खड़ा कर सके, लेकिन अगले ही सीन में अचानक से इनके मूछ खड़े कैसे हो गए यार, और उन्हीं मूछों पर ये ताव देते नजर आ रहे हैं। अब यार ये सब देखकर हम ही हैरान नहीं है, बल्कि ये बच्चा भी हैरान हो गया।
भोसड़ी के बाप।
खेसारी लाल कुछ चिट्ठियां ऊपर फेंकते हैं और सारे चिट्ठियां ऊपर उड़ रहे हैं, लेकिन अचानक से 5-6 चिट्ठियां नीचे कैसे गिरी हुई नजर आ रही हैं, जबकि खेसारी लाल ने जितनी चिट्ठियां फेंकी हुई थी सारी ऊपर ही उड़ती हुई नजर आ रही हैं।
अरे
अब ये क्या ड्रामा है यार, कौन चौकी पर कुर्सी लगा के बैठता है, आप ही बताओ यार। अब ये तो हद हो गई यार।
ये मेरी सहन शक्ति के पार जा रहा है।
इस सीन में जो लड़की इंटरव्यू ले रही है उसे जरा ध्यान से देखिए, जितना तो ये इंटरव्यू नहीं ले रही है उससे ज्यादा तो ये डर रही है। इस सीन में गाने की शूटिंग चल रही है, लेकिन क्या कैमरे वाले को एंगल ही नहीं मिल रहा है क्या? मतलब यार इतना खुला एरिया है फिर भी उसे एंगल नहीं मिल रहा, क्योंकि यार वो तो लाइट पैनल को ही अपने कैमरे के एंगल में दिखाया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सोती हुई नजर आ रही है और अचानक से नींद में उठती है और थप्पड़ मार के वापस से सो जाती है। लेकिन यार जैसे ही थप्पड़ मारती है वापस से सोने जाती है, तब तक तो इनका आँख खुला हुआ नजर आ रहा है, यानी इसका मतलब तो ये जानबूझकर थप्पड़ मार रही है और उसके बाद सोने का नाटक कर रही है। और इनके बगल में एक बच्चा भी सोता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन ये सो कहाँ रहा है यार, ये तो हंस रहा है। जरा ध्यान से देखिए इसको।
ये बहन सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं।
अब यार कोई घर से बाहर बर्तन भी फेंकेगा तो इतनी इतनी दूर तक बर्तन पहुंच जाएंगे। इनको तो देख के जैसे लग रहा है कि जानबूझकर इनको एक एक आदमी ले आकर एक एक जगह पे रखे हुए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ऐसी वीडियो आपको और देखनी है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।